नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम देखेंगे राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था के अंदर दूसरा टॉपिक, और टॉपिक रहेगा हमारा राज्यपाल। मित्रों आप सभी को मैं बता दूं कि अगर आप राजस्थान की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा first grade, second grade, RAS या ग्राम सेवक, पटवारी, इसी के साथ अगर किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान पुलिस हो, तो मित्रों जो मैं क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं राजस्थान प्रशासनिक व्यवस्था की टॉपिक अनुसार, इन क्वेश्चनों को आप एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देख लें, क्योंकि सभी जो भर्तियां हैं इनके अंदर ये टॉपिक रहते हैं और यही क्वेश्चन है जो इन भर्तियों में पूछे जाते हैं, क्योंकि जो भी मैं क्वेश्चन लेकर आता हूं उनमें जो गत एग्जामों में आए हुए हैं वो सभी क्वेश्चन इनके अंदर रहते हैं। तो मित्रों आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। मित्रों ध्यान से देखना, सभी भर्तियों के दृष्टि से ही मैं टॉपिक वाइज है जो क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं। चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपबंध करता है प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा? मित्रों यहां पे आप सभी को शुरुआत में बता दूं कि क्वेश्चन है, दो या तीन क्वेश्चन रिपीट होंगे। अब वो रिपीट क्यों होंगे उनका कारण उनके साथ ही बताऊंगा, क्योंकि भर्तियों के अंदर जिस प्रकार से क्वेश्चन आए उसी प्रकार से मैंने यहाँ पे रखे हैं, तो वो रिपीट हो जाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पे पूछा है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, कौन सा अनुच्छेद में ये बात लिखी गई है? अनुच्छेद एक सौ तिरपन में, आर्टिकल एक सौ तिरपन में दोस्तों। तो सही रहेगा तीन नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, देखिए सुमेलित कीजिए राज्य में राष्ट्रपति शासन और उस समय राज्यपाल। तो यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाएंगे। पहली बात तो जब चार बार राष्ट्रपति शासन लगा तो कौन-कौन यहां पर राज्यपाल था, एक क्वेश्चन तो यह आपका यहां पर क्लियर होगा। दूसरी बार कौन सा राष्ट्रपति शासन कब लगा, यह क्वेश्चन भी आपका यहां पर सही हो जाएगा। ध्यान से देखिए दोस्तों, पहला देखिए, पहली बार तेरह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को राष्ट्रपति शासन लगा था। उस समय यहां के राज्यपाल राजस्थान के कौन थे दोस्तों? डॉक्टर संपूर्णानंद सिंह थे। दूसरी बार दूसरी बार उन्नीस उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर को राष्ट्रपति शासन यहां पर लगा था और उस समय राष्ट्र यहां के राज्यपाल थे वेदपाल त्यागी। तीसरी बार सोलह फरवरी उन्नीस सौ अस्सी को राष्ट्रपति शासन लगा था और इस समय राज्यपाल थे रघुकुल तिलक। और चौथी बार पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को राष्ट्रपति शासन लगा था और उस समय राज्यपाल थे एम चेन्ना रेड्डी। यहां से स्क्रीनशॉट ले लें सभी साथी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तीन, एक राज्य के राज्यपाल के संदर्भ में निम्न कथनों में से सही है, कौन कौन से सही है वो बताना है। पहला है राज्य की कार्यपालिका की शक्तियां इसमें निहित है, यानी कि इसमें राज्यपाल में, सही है दोस्तों।
इनकी उम्र 35 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए, यानी 35 वर्ष पूर्ण होने के बाद ही राज्यपाल बनाया जा सकता है, तो यह भी सही है। ये अपने पद पर राष्ट्रपति की मर्जी से ही बने रहते हैं, यह भी सही है दोस्तों। राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्याय न्यायमूर्ति या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा, यह भी सही है दोस्तों। भारत के संविधान में राज्यपाल को उसके पद से हटाने संबंधी किसी प्रक्रिया का निर्धारण नहीं किया गया है, यह भी है दोस्तों। राज जो राज्यपाल है इसको कैसे हटाए, भारतीय संविधान में इसका कोई वर्णन नहीं मिलता है। तो यहाँ पे पांचों के पांचों कथन क्या है आपके सही है। सही उत्तर का अगर हम चुनाव करें तो चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्न पर विचार कीजिए एवं नीचे दिए गए कूटों का सही प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला है, राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा, यह सही है दोस्तों। दूसरा देखिए, शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची व अनुच्छेद एक सौ उनसठ में वर्णित है, यह भी सही है। राज्यपाल का संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अथवा उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम न्यायाधीश पद की शपथ दिलाता है, यह भी सही है। राज्यपाल की बर्खास्तगी के कारण संविधान में उल्लेखित है, नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पे एक, दो और तीन कथन आपके सही है, तो सही रहेगा आपका कूट नंबर एक यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्य राजस्थान राज्य का राज्यपाल अपना त्याग पत्र संबोधित करता है किसको दोस्तों? भारत के राष्ट्रपति को। अब चाहे राजस्थान का हो चाहे किसी भी राज्य का हो, राज्यपाल अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्यपाल पद पर नियुक्त होने के लिए योग्यताएं किस अनुच्छेद में दी गई है? जो राज्यपाल पद की योग्यताएं हैं वो कौन से अनुच्छेद में है दोस्तों? अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में, आर्टिकल एक सौ सत्तावन में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर सात, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश को राज्य विधानमंडल का सत्र प्राप्त प्रारंभ होने के कितने समय तक विधानमंडल में रखा जाना अनिवार्य है, अन्यथा ये निष्प्रभावी हो जाएगा। छह सप्ताह के अंदर, यहां पर छह माह का भी ऑप्शन मिलता है, छह सप्ताह आपको यहां पे क्या रखना है, याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर आठ है, राजस्थान के राजप्रमुख के स्थान पर राज्यपाल का पद कब सर्जित किया गया? बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों, और सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर दो, एक नवंबर 1956 को राजप्रमुख के स्थान पर राज्यपाल का पद सर्जित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन महिला राजस्थान की राज्यपाल रही? इनमें से श्रीमती मार्गरेट अल्वा राजस्थान की राज्यपाल रही है। श्रीमती प्रतिभा पाटिल जो बाद में राष्ट्रपति बनी, ये भी राजस्थान की राज्यपाल रही हुई है। श्रीमती प्रभा राव ये भी राजस्थान की राज्यपाल रही है, जिनका कार्यकाल में के दौरान ही निधन हो गया था। उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्य के पहले राज्यपाल जिनका पद पर रहते हुए निधन हुआ, दरबारा सिंह, निर्मल चंद जैन, एस के सिंह, श्रीमती प्रभा राव। अब यहां पे क्या पूछा है, पहले राज्यपाल। पहले राज्यपाल कौन है? दरबारा सिंह, जिनका पहले राज्यपाल जिनका पद पर रहते हुए क्या हुआ है, निधन हुआ है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, यहां पर बहुत सारे साथियों की मांग होगी कि सर कौन कौन से राज्यपाल है जिनका पद पर रहते हुए निधन हुआ, तो आगे क्वेश्चन आ जाएगा मित्रों इनका। तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को राज्य के पहले हुए एकमात्र राजप्रमुख किसे बनाया गया? यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। पहले राज्यपाल की अगर हम बात करें तो सरदार गुरुमुख निहाल सिंह थे, लेकिन राजप्रमुख जो एकमात्र राजप्रमुख है, पहले राजप्रमुख है, वो कौन है? महाराजा सवाई मान सिंह द्वितीय। ऑप्शन दो आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर बारह और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहले बता दूं, ये इसे इनमें से भी सीधा क्वेश्चन आ सकता है, जैसे अनुच्छेद एक सौ तिरपन में किसका वर्णन है, चौपन में, एक सौ पचपन में, एक सौ छप्पन में किसका वर्णन है, तो ध्यान से देख लें। देखिए दोस्तों, सुमेलित करना है। पहला दिया हमें अनुच्छेद एक सौ तिरपन, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में वर्णन किया गया है राज्यपाल के पद का दोस्तों। आगे देखिए दो नंबर पे है अनुच्छेद एक सौ चौपन, अनुच्छेद एक सौ चौपन में राज्य का कार्यकारी अधिकारी, इसके बारे में वर्णन मिलता है। बात करें हम अनुच्छेद एक सौ पचपन की, तो अनुच्छेद एक सौ पचपन में मिलेगा आपको राज्यपाल की नियुक्ति और अनुच्छेद एक सौ छप्पन में मिलेगा आपको राज्यपाल के कार्यकाल। तो एक बार स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, और एक बार सभी मित्रों से मेरा अनुरोध है शेयर कर दें सभी साथी, जरूर शेयर करें अपने मित्रों के पास, अपने व्हाट्सएप पर शेयर करें, स्टेटस लगाएं दोस्तों। राज्य के प्रशासन व विधान के प्रस्तावों से संबंधित मामलों में कौन मुख्यमंत्री से सूचना प्राप्त कर सकता है? तो ऐसे क्वेश्चनों का तो आप अपने अनुमान से उत्तर दे सकते हैं कि मुख्यमंत्री से सूचना प्राप्त कर रहा है प्रशासन और विधान के प्रस्तावों संबंधी, मतलब कौन होगा, राज्यपाल ही होगा। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, किसे अपने स्वविवेकानुसार कार्य करने की शक्ति प्राप्त है? स्वयं विवेकानुसार कार्य करने की शक्ति किसको प्राप्त है इनमें से?
राज्यपाल को। चार नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल का सामान्य कार्यकाल होता है। वैसे तो ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं, लेकिन जो सामान्य कार्यकाल है मित्रों वो इनका कितना होता है? पांच वर्ष का होता है। तीन नंबर ऑप्शन, ऑप्शन ऊपर नीचे है, तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार राज्यपाल को नहीं है? देखिए, मुख्यमंत्री की नियुक्ति, मुख्यमंत्री की सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति, राज्य की कार्यपालिका की शक्ति सीमा में किसी भी सिद्ध दोष व्यक्ति को दंड को क्षमा करना, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। पहली, दूसरी और तीसरी यह शक्तियां किसकी है, यह अधिकार किसके हैं? राज्यपाल के हैं। जबकि चौथा है ना, यह राज्यपाल का अधिकार नहीं है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो चार नंबर ऑप्शन आपके क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राज्यपाल की पदावधि के संबंध में कौन सा कथन त्रुटिपूर्ण है? देखिए, उसे महाभियोग द्वारा पदच्युत किया जा सकता है, गलत बात दोस्तों। दूसरा देखिए, वह राष्ट्रपति प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है, जो मैंने पहले ही बता दिया, सही है। अपने उत्तराधिकारी के पद धारण तक वह अपने पद पर बना रहता है, यह भी सही है। उनका सामान्य कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, यह भी सही है। तो गलत कौन सा है? एक नंबर वाला सही रहेगा, एक नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष या संवैधानिक प्रमुख कौन है? बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत एग्जामों में आया भी है। सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर दो, राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से पढ़ना, ऐसे ही क्वेश्चन आपको बड़ी भर्तियों में देखने को मिल सकते हैं। भारत के एक राज्य के राज्यपाल से संबंधित निम्न कथनों पर ध्यान दीजिए। पहला, उसे जन्म से राज्य का नागरिक होना चाहिए। नहीं दोस्तों, किसी दूसरे राज्य का भी नागरिक हो तो उसको राज्यपाल किसी भी राज्य का बनाया जा सकता है, गलत है। उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, हाँ यह सही है। उसे लोकसभा व राज्यसभा का सदस्य होने की योग्यता होनी चाहिए, यह गलत है दोस्तों। वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, हाँ एक राज्यपाल दो राज्यों का, तीन राज्यों का राज्यपाल हो सकता है दोस्तों, तो यह सही है। तो यहां पे सही कौन कौन से हैं? बी और डी सही, चार नंबर ऑप्शन रहेगा, बी तथा डी यहां पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्यपाल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन बताना है दोस्तों आपको। देखिए पहला, राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा।
यह सही है दोस्तों। दूसरा देखिए, राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति, उच्च न्यायालय, यहां पे सर्वोच्च न्यायालय भी आ सकता है, क्वेश्चन को पढ़ते समय ध्यान रखना, या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा, यह भी सही है। दोनों पहला और दूसरा सही है। चलते हैं तीसरे की ओर। शपथ या प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनसठ में उल्लेखित की गई है, यह भी सही है। उपरोक्त सभी कथन क्या है आपके यहाँ पे सही है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है आपका, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है वो बताना है। देखिए, भारत में एक ही व्यक्ति को एक ही समय में दो या अधिक राज्यों के राज्यपाल नियुक्त नहीं किया जा सकता, किया जा सकता है, गलत कथन है ये आपका। दूसरा देखिए, भारत में राज्यों के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश राज्य के राज्यपाल द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, ठीक वैसे ही जैसे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, गलत है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश रा-, राज्यपाल के द्वारा नियुक्त नहीं किए जा सकते। तीसरा देखिए, भारत के संविधान में राज्यपाल को उसके पद से हटाने हेतु कोई भी प्रक्रिया अधिकृत नहीं है, यह सही है आपका। तो तीन नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर बाईस है दोस्तों, किसी राज्य के गवर्नर के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए दोस्तों। देखिए, पहला, उसे राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं, सही है। राष्ट्रपति इच्छा अनुसार ये पद पर रहते हैं, ये भी सही है। उनमें राज्य की कार्यपालिका की शक्ति निहित है, ये भी सही है। सामान्यतः वह पांच वर्ष के लिए पद पर रहते हैं, ये भी सही है। चारों कथन यहाँ पे सही है, चारों, सभी चारों, चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस है, किसी राज्य के राज्यपाल से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए, पहला, वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है, सही है। वह पांच वर्ष तक पद पर रह सकता है, यह भी सही है। गलत बताना ना, संबंधित राज्य की विधायिका उसे पद से हटाए जाने के लिए प्रस्ताव पारित करती है तो वह पद मुक्त किया जा सकता है, नहीं। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? आगे भी एक क्वेश्चन आएगा उत्तरदायी से रिलेटेड, पहले बता रहा हूं, राष्ट्रपति के प्रति। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में निम्न में से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है? किसके विरुद्ध? राज्यपाल, राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राजस्थान के राज्यपाल जिन्हें बर्खास्त किया गया था, किनको किया गया था दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रघुकुल तिलक को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, राज्यपाल के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं किसके द्वारा दोस्तों?
कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है किसके द्वारा? राज्य की विधायिका द्वारा। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल थे, पहले बताया मैंने ये क्वेश्चन, कौन थे दोस्तों? गुरुमुख निहाल सिंह, राजप्रमुख सवाई मान सिंह द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्यपाल बनने हेतु न्यूनतम आयु और सीमा है पैंतीस वर्ष। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राष्ट्रपति द्वारा केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह पर राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अनुच्छेद 155 में। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, किस अनुच्छेद के अंतर्गत एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन, आर्टिकल एक सौ अट्ठावन के अनुसार एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्न में से राज्य का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? राज्यपाल होता है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, राज्य की समस्त कार्यपालिका व विधायी शक्तियां निम्न में से किसमें निहित है? राज्यपाल के अंदर। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्य के राज्यपाल की विधायी शक्तियों के संदर्भ में निम्न में से सत्य कथन कौन सा, सत्य कथन है कौन सा है दोस्तों? पहला है, वह राज्य विधान परिषद के कुल सदस्यों के छठे भाग को वह नामित कर सकता है। पहला ही सही है, राज्य विधान परिषद की बात हो रही है, विधानसभा की बात नहीं हो रही है, ये याद रखना। और विधान परिषद के जो छठे भाग, यानी कुल अगर छह सदस्य हैं तो छठे भाग की बात हो रही है यहाँ पे, छठे भाग को वो क्या कर सकता है, नामित कर सकता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, राजस्थान के वे राज्यपाल जिनका कार्यकाल के दौरान निधन हुआ। पहले बोला था मैंने किन किन ने राज्यपालों का जो है कार्यकाल के दौरान निधन हुआ है वो देखिए। दरबारा सिंह उन्नीस सौ अंठानवे, तो याद रखना दरबारा सिंह पूछा जा सकता है सबसे पहले कौन से राज्यपाल है जिनका सबसे पहले निधन हुआ था कार्यकाल के दौरान। दूसरे हैं निर्मल चंद जैन दो हज़ार तीन, एस के सिंह दो हज़ार नौ और श्रीमती प्रभा राव दो हज़ार दस। उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन यहां पे आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल थी कौन थी दोस्तों? श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से किसकी शक्ति नहीं है? किसकी शक्ति नहीं है दोस्तों? देखिए यहां पे विधानसभा का सत्रावसान का है, विधानसभा भंग करने का है, विधानसभा स्थगित करने का, ये नहीं है दोस्तों, ये विधानसभा अध्यक्ष का होता है दोस्तों, और विधानसभा बुलाने की शक्ति भी होती है। तो तीन नंबर ऑप्शन है, शक्ति है जो राज्यपाल की नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, संविधान के किस संविधान के किस पर महाभियोग चलाने के लिए कोई प्रावधान नहीं है? किस पर नहीं है दोस्तों? राज्यपाल पर। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के राज्यपाल की सेवानिवृत्ति किस आयु में होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और बहुत सारे साथी या तो साठ करते हैं या पैंसठ कर देते हैं, दोनों गलत हो जाते हैं। कोई आयु सीमा नहीं है दोस्तों, आयु सीमा नहीं होती है राज्यपाल की सेवानिवृत्ति की। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, राज्यपाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विधायी शक्ति है कौन सी है दोस्तों? वो सबसे महत्वपूर्ण राज्यपाल की जो विधायी शक्ति होती है वो होती है अध्यादेश जारी करने की। ऑप्शन दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश किसके द्वारा मंजूर किया जाता है? राज्यपाल ने कोई अध्यादेश जारी कर दिया है तो वो मंजूर कौन करेगा? विधानमंडल। ऑप्शन दो आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, देखिए ये आया है दोस्तों 2010-11 के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है। राज्यपाल राज्य के प्रतिनिधि होता है, राज्य के किसका? राज्य के राष्ट्रपति। अब मित्रों यहाँ पे राज्यपाल राज्य में राज्य में राष्ट्रपति का प्रतिनिधि होता है। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन रहता है? मुख्य सलाहकार राज्यपाल का रहता है मुख्यमंत्री। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है। यह कथन किसका है मित्रों? सरोजिनी नायडू का। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्यपाल के निम्नांकित में से किस राज्यपाल ने, राजस्थान के निम्नांकित में से किस राज्यपाल ने राज्यपाल पद से त्याग पत्र दिया था? किसने दिया था? आरपीएससी एग्जामों के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है ये, और मदन लाल खुराना ने अपना त्याग पत्र दिया था। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, राज्यपाल की शक्तियों के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा सही नहीं है? आरपीएससी प्रवक्ता 2020 एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आया है दोस्तों, आपको बताना है। इसी के साथ 2019 द्वितीय शिक्षक भर्ती के अंदर आया हुआ ये क्वेश्चन है। देखिए पूछा क्या है, राज्यपाल की शक्तियों शक्तियों के संदर्भ में कौन सा कथन है जो गलत है? पहला है, राज्यपाल किसी विधेयक को भारत के राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित कर सकते हैं, ये तो सही है। राज्य विधानमंडल के विश्रांति काल में राज्यपाल द्वारा अध्यादेश प्रख्यापित किया जा सकता है, ये भी सही है। राज्यपाल के राज्यपाल के पास समाधान की शक्ति है, ये भी सही है।
राज्यपाल धन विधेयक को पुनर्विचार हेतु राज्य विधानमंडल को लौटा सकता है, यह गलत है। चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनपचास है, राजस्थान के निम्नांकित राज्यपालों में से कौन राज्यपाल बनने के पूर्व राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य रहे हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, सुखदेव प्रसाद, रघुकुल तिलक, प्रोफेसर देवी प्रसाद चट्टोपाध्याय, कोई नहीं है, इनमें से कोई नहीं। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। और ये क्वेश्चन दोस्तों द्वितीय शिक्षक भर्ती 2018 में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्यपाल की अध्यादेश शक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद में बताई गई है। अध्यादेश की जो शक्ति है वो कौन से अनुच्छेद में है? आर्टिकल 213 में दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्यपाल के विशेष अभिभाषण से संबंधित है? तो विशेष अभिभाषण का प्रावधान कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है दोस्तों? आर्टिकल एक सौ छिहत्तर के अंतर्गत। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल को विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के सदस्य को नियुक्त करने का अधिकार है दोस्तों? पीटीआई एग्जाम 2018 का क्वेश्चन है ये, और सही रहेगा आपका अनुच्छेद 333, आर्टिकल 333, अनुच्छेद आर्टिकल 333 दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्न विवरणों पर विचार कीजिए। देखिए दोस्तों करिए, पहला है अनुच्छेद एक सौ सत्तावन राज्यपाल पद के लिए दो योग्यता निर्धारित करता है। दूसरा है राज्यपाल राज्य व्यवस्थापिका का सदस्य होना चाहिए। तीसरा है नियुक्ति से पूर्व राज्यपाल को 40 वर्ष की आयु पूर्ण कर लेनी चाहिए। तो यहां पे आपका पहला सही है दोस्तों, यहां पे दो योग्यता निर्धारित है, दो तो करता है बाकी भी करता है, तो एक सिर्फ एक ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, चौपन नंबर, किसी विधेयक पर संवैधानिक उपबंध के तहत राज्यपाल की सिफारिश अपेक्षित थी, किंतु बिना राज्यपाल की सिफारिश उसे राजस्थान विधानसभा में पुनः स्थापित किया गया और उसे पारित करके राज्यपाल को भेज दिया गया। अब क्या करेंगे? आर ए एस 2018 में आया हुआ क्वेश्चन, जहां राज्यपाल अनुमति देता है तो वह अधिनियम वह अधिनियम अविधि मान्य नहीं होगा। ऑप्शन एक सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर पचपन है, संविधान के अनुच्छेद 155 के तहत राज्यपाल की नियुक्ति निम्न में से किसके द्वारा की जाती है? भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। उद्योग प्रसार अधिकारी 2018 में आया हुआ ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्यपाल पद पर नियुक्त करने के लिए उपयुक्त योग्यताएं क्या है दोस्तों? पहली देखिए, वह किसी लाभ के पद पर आसीन न हो। पहली क्या है? लाभ के पद पर आसीन ना हो, यह सही है। वह तीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। कितनी आयु? तीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, गलत है, पैंतीस वर्ष की आयु होनी चाहिए। वह राज्य विधानमंडल और संसद का सदस्य न हो, यह भी आपकी सही है। तो एक और तीन यहाँ पे सही है, दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा पद राजस्थान के राज्यपाल द्वारा सुशोभित नहीं होता है? कौन सा पद है दोस्तों? अध्यक्ष अरावली प्रबंधन बोर्ड, चार नंबर यह है जो राज्यपाल के, राजस्थान के राज्यपाल द्वारा सुशोभित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्नलिखित में से कौन कभी भी राजस्थान के कार्यकारी राज्यपाल नहीं रहे? कौन नहीं रहे दोस्तों? जगत नारायण रहे हैं, वेदपाल त्यागी रहे हैं, के डी शर्मा रहे, अंशुमान सिंह नहीं रहे। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर उनसठ, संविधान के अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल का अध्यादेश जारी करने का अधिकार है। सेकंड ग्रेड एग्जाम में आया हुआ है, राजस्थान पुलिस में आया हुआ क्वेश्चन है ये। ये शक्ति मंत्रिमंडल के परामर्श से प्रयुक्त की जाती है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में विश्वविद्यालय के उपकुलपतियों की नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा? राज्यपाल के द्वारा। जेल प्रेरी 2017 में आया हुआ क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राजस्थान के निम्न में से कौन से राज्यपाल का निधन पद पर रहते हुए हुआ? यह भी अच्छा क्वेश्चन है, मैंने पहले बता दिया आपको किनका हुआ था, अब आपको बताना है दोस्तों। जेल प्रेरी में आया हुआ ये क्वेश्चन है और सही रहेगा तीन number option Darbara Singh. Next question में चलिए, राजस्थान के राज्यपाल में निम्न में से कौन सी शक्ति निहित नहीं है? विधानसभा को स्थगित करने की, विधानसभा के सत्रावसान की, विधानसभा को आहूत करने की या विधानसभा का विघटन करने की। अब दोस्तों यहां पे पूछा क्या है, कौन सी शक्ति राज्यपाल में नहीं है? विधानसभा को स्थगित करने की राज्यपाल के पास शक्ति नहीं होती है। सेकंड ग्रेड में यह क्वेश्चन आया हुआ है 2017। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, नवीन प्रोटोकॉल के अंतर्गत अब राजस्थान के राज्यपाल को निम्नलिखित अभिवादन से संबोधित किया जाएगा। सेकंड ग्रेड टीचर एग्जाम के अंदर 2017 में यह क्वेश्चन आया था और सही रहेगा ऑनरेबल अंग्रेजी में और माननीय राज्यपाल अथवा राज्यपाल महोदय हिंदी में।
बोला जाएगा या अभिवादन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राजस्थान में राज्य प्रशासन के विदित प्रमुख है कौन है दोस्तों? कौन है? राज्य के राज्यपाल। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा, कॉलेज व्याख्याता में आया हुआ क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपबंध करता है प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा? अब बता दूं ये, ये ऐसा क्वेश्चन है जो चार भर्तियों में आ चुका है, पुलिस, सेकंड ग्रेड, पटवार और जेल प्रहरी। सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, अनुच्छेद एक सौ तिरपन दोस्तों। तो मित्रों आज हमने देखा राज्यपाल से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न कैसे लगे, एक बार कमेंट कर दो। और फिर आप सभी से अनुरोध कर रहा हूं, अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर करना, लाइक करो और नए साथी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए संपूर्ण राजस्थान जीके आपको इसी प्रकार में यहाँ पे करवाऊंगा दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।